आठ मिनिट तक सीम साब पुरानया बजट पढ़ते रहे यह इतिहास मुझे लगता है कि इतिहास में पहली बार ऐसी चीज हुए हम लोग भी मुक्यमंत्री रह चुके हैं और जब मैं मुक्यमंत्री थी तो मैं इस बजट को दो दो तीन तीन बार पढ़के उसको चेक करके अ है आप समझ सकते हो कि उसके हाथ में राज कितना सुरक्षित है यह होने का तो कि भीक नहीं हुआ है यह तो इनके ऑफिसस की पीछ में पर इश्यू जो है वो यह है कि कोई मुक्यमंत्री बिना अपने बजट को पढ़े या देके उस सुबह यह डॉक्यमंट को लेके आता ह है हाउस के अंदर इतनी कैलिसनस के साथ अगर वो अपने बजट को इतनी कैलिसनस के साथ पेश करने के लिए आया है तो आप यह समझ सकते हो कि अपने प्रदेश को किस तरीके से चला रहा है